हेलो बच्चों, कैसे हो? मैंने तुम्हें Lakhnavi Andaaz जो Kshitij का तीसरा पाठ है पढ़ने के लिए दिया था। उम्मीद करती हूँ कि सब बच्चों ने अच्छे से पढ़ लिया होगा और समझ लिया होगा। तो आज हम इसके अभ्यास के प्रश्न उत्तर करेंगे। जिन बच्चों ने पाठ नहीं पढ़ा है वो अवश्य पढ़ेंगे पहले और उसके बाद ही तुम्हें प्रश्न समझ में आ सकते हैं। पाठ को पढ़े बगैर प्रश्न नहीं समझ में आ सकते, इसलिए जो काम दिया जाए पाठ पढ़ने के लिए दिया जाता है तो पाठ को अवश्य पहले पढ़ा करो। तो आज हम इसके अभ्यास के प्रश्न उत्तर करेंगे। सबसे पहला प्रश्न है, लेखक को नवाब साहब के किन हाव भाव से महसूस हुआ कि वे उनसे बातचीत करने के लिए तनिक भी उत्सुक नहीं है? तो हम कहेंगे कि लेखक जब रेल में बैठा तो उस समय उस डब्बे में और कोई भी नहीं था, एक नवाब पहले से ही बैठा हुआ था और उसने अपने सामने एक तौलिए के ऊपर खीरे काट के रखे हुए थे, खीरे रखे हुए थे। लेकिन जैसे ही नवाब ने देखा कि मेरे डब्बे में कोई और सामान्य व्यक्ति आ गया है तो उसे देखकर उसे अच्छा नहीं लगा और उससे उसने थोड़ी सी भी बात नहीं की और अजीब सा मुंह बना लिया और पूरे रास्ते में बात भी नहीं की। तो उसके इस हाव भाव को देखकर लेखक ने यह अंदाज़ा लगाया कि नवाब कि लेखक के रेलगाड़ी के उसी डब्बे में चढ़ने पर नवाब को क्या हुआ, वो उससे बात करने के लिए तनिक भी उत्सुक नहीं था, यानी बात नहीं करना चाहता था। फिर दूसरा प्रश्न है, नवाब साहब ने बहुत से यत्न से खीरा काटा, नमक मिर्च बुरका, अंततः सूंघ कर ही खिड़की से बाहर फेंक दिया। उन्होंने ऐसा क्यों किया होगा? उसका ऐसा करने, उनका ऐसा करने उसका कैसा स्वभाव की ओर इंगित करता है? इंगित करने का मतलब दिखाता है, इशारा करता है। तो हम बताएंगे कि नवाब साहब जिस रेल के डिब्बे में बैठे हुए थे वहां पर लेखक चढ़ जाते हैं और लेखक के उस डब्बे में जाने के बाद नवाब जो अपने आप को नवाब समझता था, एक सामान्य व्यक्ति से हटकर अपने आप को ज़्यादा अच्छा समझता था, तो वो ये सोचता है कि मैं एक सामान्य व्यक्ति के सामने किस प्रकार से खीरा खाऊंगा और अगर मैं एक सामान्य व्यक्ति के सामने खीरा काट कर खाता हूँ तो इसमें मेरी क्या होएगी, तौहीन होएगी, मेरी बेइज्जती होएगी, मेरा रुतबा कम हो जाएगा। तो वो क्या करता है, लेखक के सामने बड़े ही शान से रुमाल बिछाता है, उसके ऊपर खीरे छीलता है, खीरों को काटता है, उसके ऊपर नमक मसाला लगाता है और उन खीरों को सूंघ कर लंबी सांस लेकर रेल की खिड़की से बाहर फेंक देता है और ऐसा करके हर एक कीड़े के साथ करता है और उसके पश्चात इस प्रकार से डकार लेता है कि जैसे उसका पेट भर गया हो। यानी वो क्या दिखाना चाहता है? वो ये दिखाना चाहता है कि मैं खीरे जैसे सामान्य पदार्थ को नहीं खाता हूँ। तो ऐसा करने से उसके किसी स्वभाव को दिखाता है कि वो अपने नवाबी जो तौर तरीके थे, उसके जो हैसियत थी, वो ये सोचकर कि एक सामान्य व्यक्ति के सामने खीरा खाना उसकी बेइज्जती होगी, ऐसा उसके स्वभाव की ओर इशारा करता है। आगे है तीसरा प्रश्न, बिना विचार, घटना और पात्र के भी क्या कहानी लिखी जा सकती है? यशपाल के इस विचार से आप कहाँ तक सहमत हैं? यशपाल कौन था? इस कहानी का लेखक है, ठीक है। तो बिना किसी विचार के, बिना किसी घटना के, बिना किसी पात्र के कहानी लिखी जा सकती है, हम कह सकते हैं कि ये संभव ही नहीं है, क्योंकि जिस किसी चीज़ के ऊपर भी कहानी लिखेंगे तो हम कुछ समय के लिए उसके बारे में सोचते हैं, पात्रों का यूँ कर अनुमान लगाया जाता है। अगर हम किसी को कहानी सुनाएँ भी तो राजा की है, रानी की है, राजकुमार की है या किसी सामान्य व्यक्ति की है, या लिखें भी गए तो कोई ना कोई तो हमारे मन में विचार आएगा कि हमने कहानी किसके ऊपर लिखनी है। तो क्या है, या फिर कोई घटना होगी उसके ऊपर हम जो हमारी आँखों देखी भी हो सकती है या किसी की सुनाई हुई भी हो सकती है। तो बिना विचार, घटना और पात्रों के तो कहानी संभव ही नहीं है। हम इस बात से पूरी तरह से सहमत हैं। और यशपाल जो लेखक है इस पाठ के, उन्होंने इस कहानी के माध्यम से ये दिखाने की कोशिश की है कि जिस प्रकार से नवाब ने खाली सूंघ कर खिड़की में से उसको खीरे को फेंक दिया था और ऐसा दिखाया था कि जैसे उसका पेट भर गया है, ये सिर्फ क्या था, दिखावा था, वास्तव में ऐसा नहीं होता है। तो इसी प्रकार से जिस प्रकार से खीरे को खाए बगैर या किसी पदार्थ को खाए बगैर पेट नहीं भरा जा सकता है, ठीक उसी प्रकार से बिना विचार, बिना घटना और बिना पात्र के कहानी भी नहीं लिखी जा सकती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, आप इस निबंध को और क्या नाम देना चाहोगे? तो हम कह, कहेंगे कि हम इस निबंध को क्या नाम देना चाहेंगे और हम इस निबंध को जैसे क्या है, इस निबंध में क्या है कि बिना कहानी के, बिना विचारों के, बिना घटना के कोई कहानी नहीं लिखी जा सकती। और इसी प्रकार से इस इस बात को किसके माध्यम से दिखाया है, नवाब के माध्यम से, कि जिस प्रकार से उन्होंने दिखाया कि खीरा खाया नहीं और सूंघ कर फेंक दिया और ऐसा एहसास दिलाया कि जैसे उनका पेट भर गया है, ठीक है ना। तो लेखक ने नवाब का उदाहरण कहानी के लिए दिखाया है। जिस प्रकार से बिना विचार के कहानी नहीं लिखी जा सकती, बिना घटना के नहीं लिखी जा सकती, बिना पात्र के नहीं लिखी जा सकती, उसी प्रकार से बिना कुछ खाए हमारा पेट नहीं भर सकता है। तो ये नवाब का उदाहरण देकर लेखक ने इस बात को बताने की कोशिश की है। तो लेखक के ने नवाब के माध्यम से हमें ये बात समझाने की कोशिश की है। तो इस प्रकार से हम क्या कह सकते हैं, Lakhnavi Andaaz के स्थान पर लखनवी तौर तरीके, लखनवी एक लखनवी का घमंड या कोई भी हम जो तुम्हारे को सही लगे, उस इस निबंध का दूसरा नाम हम दे सकते हैं। तो ये तुम्हारे अभ्यास के प्रश्न उत्तर थे। बिल्कुल आसान है, उम्मीद करती हूँ सब बच्चों को समझ में आ गए होंगे। आगे क्या है? आगे है रचना की दृष्टि से। ये बिल्कुल वही के वही प्रश्न दोबारा से पूछे गए हैं। पढ़ लेना एक बार और आगे कराने की ज़रूरत नहीं है। उन्हीं प्रश्नों को दोबारा अलग अलग तरीके से बताया, पूछा गया है। ठीक है? तो क्या है ये अभ्यास के प्रश्न उत्तर तुमने करने हैं और अपनी कॉपी में आज लिखने भी हैं। और सब बच्चे मुझे व्हाट्सएप ज़रूर करेंगे, कोई बच्चा नहीं करता है। इलेवंथ क्लास में, टेंथ क्लास में आने के पश्चात नाइन्थ क्लास के सिर्फ़ चार पाँच बच्चे ही अपना काम दिखाते हैं मुझे। ये अच्छी बात नहीं है बेटा। कभी कभी कोई बच्चा दिखा देता है, कभी कोई बच्चा दिखा देता है। तो लिखने का जो भी कार्य तुम्हें दिया जाता है, अपनी कॉपी में लिख कर आप मुझे मेरे पर्सनल फ़ोन पे व्हाट्सएप ज़रूर करेंगे। आज के इसी के साथ ही आज हमारी क्लास समाप्त होती है। धन्यवाद।